नमस्कार, भविष्यवाणी में आपका स्वागत है। रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपका भविष्य, आपके राशि का भविष्य बताने के लिए। आज फाल्गुन कृष्ण पक्ष की द्वितीया तिथि और शुक्रवार का दिन है। द्वितीया तिथि आज रात दस बजकर उनतीस मिनट तक रहेगी। आज शाम छह बजकर इकतीस मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा। साथ ही आज शाम चार बजकर बारह मिनट तक पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र रहेगा। आगे हम इसी पर विस्तृत चर्चा करेंगे। आज अगर आपका बर्थडे है तो क्या करें, और अगर आज आपकी मैरिज एनिवर्सरी है तो क्या खास करें, क्या है आपका आज का लकी कलर और क्या है आपका आज का लकी नंबर। आज अगर बिजनेस शुरू करना है तो कितने बजे शुरू करें, नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किस्मत का दरवाजा खुलेगा, किस अक्षर का आज क्या है भविष्य। जारी रहेगी चर्चा हमेशा की तरह वास्तुशास्त्र और सामुद्रिक शास्त्र की। आज कौन सी दिशा होगी शुभ और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है, और ये सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें बढ़ना होगा एक कदम आगे। दोस्तों, आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है। ज्योतिष गणित पक्ष ने आकाशीय पिंडों के बीच बहने वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के मूवमेंट को कैलकुलेट करके ये जान लिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा। आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की, यानी कि याईजैद योग की। तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है। अब ये योग कल यानी कि 19 फरवरी की सुबह छह बजकर तैंतीस मिनट से रात नौ बजकर सत्तावन मिनट तक रहेगा। और इसके बाद बात करते हैं सर्वार्थ सिद्धि योग यानी कि सारे काम बनाने वाले योग की। तो आज तो आपको बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है। अब ये योग 20 फरवरी की सुबह छह बजकर बत्तीस मिनट से शाम चार बजकर बयालीस मिनट तक रहेगा। इस क्रम में आइए अब चर्चा करते हैं आज के शुभ मुहूर्त यानी कि फेवरेबल टाइम की। अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा मुहूर्त शाम पाँच बजकर बारह मिनट से कल सुबह सात बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगा। नया बिजनेस शुरू करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त सुबह सात बजकर सत्ताईस मिनट से दोपहर पहले ग्यारह बजकर तैंतालीस मिनट तक रहेगा। कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त कल यानी कि 19 फरवरी की सुबह आठ बजकर उनतालीस मिनट से दस बजकर छियालीस मिनट तक रहेगा। किसी इंडस्ट्रियल इंस्टीट्यूशन में लेन देन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त कल यानी कि 19 फरवरी की सुबह आठ बजकर उनतालीस मिनट से दस बजकर छियालीस मिनट तक रहेगा। सिजेरियन ऑपरेशन कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त सुबह सात बजकर सत्ताईस मिनट से दोपहर पहले ग्यारह बजकर तैंतालीस मिनट तक और एक बार फिर दोपहर एक बजकर अड़तीस मिनट से रात आठ बजकर तीस मिनट तक रहेगा।
जॉब ज्वाइन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त शाम पाँच बजकर बारह मिनट से रात आठ बजकर तीस मिनट तक और एक बार फिर रात दस बजकर सैंतालीस मिनट से रात ग्यारह बजकर सोलह मिनट तक रहेगा। मेडिकल ट्रीटमेंट शुरू कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 20 फरवरी की रात नौ बजकर छत्तीस मिनट से रात दस बजकर उनतालीस मिनट तक और एक बार फिर रात बारह बजकर अट्ठावन मिनट से अगली सुबह सात बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगा। और अब बात आती है अशुभ समय की। आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिलीजुली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड कुछ क्षणों के लिए नेगेटिव हो जाती है। इस अशुभ क्रांति साम्य से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है। इससे चारों तरफ नेगेटिविटी फैल जाती है। इस समय में कोई भी शुभ कार्य करने से सफलता नहीं मिलती। आज सुबह दस बजकर इकतालीस मिनट पर अशुभ समय रहेगा। वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी, लेकिन कर्क, सिंह, धनु और कुंभ राशियां विशेष रूप से प्रभावित होंगी। ध्यान रहे, इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही एक बात और बता दूं कि काम शुरू करते वक्त राहुकाल का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। राहुकाल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए। अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं। आज दिल्ली में राहुकाल होगा दोपहर पहले ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट से दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट तक। मुंबई दोपहर पहले ग्यारह बजकर छब्बीस मिनट से दोपहर बारह बजकर तिरपन मिनट तक। चंडीगढ़ दोपहर पहले ग्यारह बजकर तेरह मिनट से दोपहर बारह बजकर सैंतीस मिनट तक। लखनऊ सुबह दस बजकर छप्पन मिनट से दोपहर बारह बजकर इक्कीस मिनट तक। भोपाल दोपहर पहले ग्यारह बजकर आठ मिनट से दोपहर बारह बजकर चौंतीस मिनट तक। कोलकाता सुबह दस बजकर पच्चीस मिनट से दोपहर पहले ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट तक। अहमदाबाद दोपहर पहले ग्यारह बजकर अट्ठाईस मिनट से दोपहर बारह बजकर तिरपन मिनट तक। और चेन्नई में राहुकाल होगा आज सुबह दस बजकर पचपन मिनट से दोपहर बारह बजकर तेईस मिनट तक। ये था कुछ शहरों का राहुकाल। और अब आज की यात्रा की शुभ दिशा क्या है, तो आज वो दिशा है पूर्व और दक्षिण पूर्व। और आइए अब शुरू करते हैं सिलसिला राशिफल का। सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेष राशि की। मेष राशि वालों, आज आपका दिन मिला जुला रहेगा। आज आपका वैवाहिक जीवन बेहतरीन रहेगा। जीवन साथी के साथ ज्यादा समय बीतेगा। विद्यार्थियों की पढ़ाई के प्रति काफी रुचि रहेगी। ऑफिस जाते समय आपको जरूरी फाइल भूल सकते हैं। आज आपको अपने कार्यों के प्रति सचेत रहना चाहिए। किसी से बिना सोचे समझे बोलने से आज आपको बचना चाहिए। आज आपको अपने खर्चों पर कुछ कंट्रोल करना चाहिए। कार्यक्षेत्र में सीनियर्स का सहयोग मिलता रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लू और लकी नंबर है चार।
वृष राशि वालों, आज आपका दिन उत्तम रहेगा। आज कोई ऐसा काम आपके पास आएगा जिससे आपको धन लाभ होगा। इससे आपकी आर्थिक स्थिति पहले से और बेहतर हो जाएगी। आपके रुके हुए काम किसी रिश्तेदार की मदद से जल्द ही पूरे हो जाएंगे। कुछ लोग आपसे दोस्ती के लिए हाथ आगे बढ़ाएंगे। जीवन साथी आज आपके कार्यों में सहयोग करेंगे, जिससे आपको बहुत खुशी महसूस होगी। आपके आसपास के कुछ लोग आपसे मदद के लिए कहेंगे। परिवार का माहौल खुशनुमा बना रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्राउन और लकी नंबर है चार। मिथुन राशि वालों, आज आपका दिन बेहतरीन रहेगा। किसी निजी काम को पूरा करने के लिए बड़े बुजुर्ग की राय मानना आपके लिए कारगर साबित होगा। घर में बच्चों की बर्थडे पार्टी का आयोजन करेंगे। आज घर पर मेहमानों के आने से घर में रौनक बनी रहेगी। काम के प्रति आपकी मेहनत रंग लाएगी। आपको एक्स्ट्रा इनकम के नए सोर्सेज मिलेंगे। मन में चल रही कोई बात दोस्तों के साथ शेयर करेंगे, जिससे आपका मन हल्का होगा। पारिवारिक रिश्ते और मजबूत होंगे। आज आपकी सेहत अच्छी बनी रहेगी। आज के लिए आपका लकी कलर है ऑरेंज और लकी नंबर है सेवन। कर्क राशि वालों, आज आपका दिन शानदार रहेगा। किसी जरूरी काम से की गई यात्रा लाभदायक सिद्ध होगी। आज आपका व्यवहार दूसरों को प्रभावित करेगा, दूसरे लोगों को प्रभावित करेगा। आज हर तरह के मामले में आप शांत मन से विचार करेंगे। भविष्य में होने वाले किसी काम की तैयारी आज से ही शुरू करने का मन बनाएंगे। आज अपनों का साथ मिलने से आप खुश रहेंगे। आपको जीवन साथी का पूरा साथ मिलेगा। किसी रिश्तेदार से आर्थिक सहायता मिलेगी। कार्यों में सहकर्मियों का सहयोग मिलता रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है पीच और लकी नंबर है सिक्स। सिंह राशि वालों, आज आपका दिन फेवरेबल रहेगा। कार्य क्षेत्र में कोई महत्वपूर्ण फैसला लेने से आपको फायदा होगा। किसी अनुभवी की मदद से आपको धन लाभ की प्राप्ति होगी। पहले किए गए कार्यों से आपको लाभ होगा। दूसरे शहर रह रहे दूसरे शहर रहकर नौकरी कर रहे लोगों को आज घर वालों की तरफ से फोन पर कोई बेहतरीन खुशखबरी मिलेगी। इससे ऑफिस में आप मिठाई बांटेंगे। छात्रों को आज पढ़ाई पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। लवमेट्स आज किसी महत्वपूर्ण कार्य में आपकी मदद करेंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है सिल्वर और लकी नंबर है नाइन। कन्या राशि वालों, आज आपका दिन ठीक ठाक रहेगा। कोई काम पूरा होने में थोड़ा समय लग सकता है। किसी कार्य को पूरा करने में पुरानी कंपनी का अनुभव आपके लिए कारगर साबित होगा। आज समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। दोस्तों का भी आपको भरपूर सहयोग मिलेगा। स्वास्थ्य के प्रति आपको थोड़ा जागरूक रहने की जरूरत है। अगर आप पार्टनरशिप में कोई कार्य कर रहे हैं तो आपको धैर्य बनाए रखना चाहिए। आपकी मेहनत रंग लाएगी। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रे और लकी नंबर है चार।
तुला राशि वालों, आज आपका दिन पहले की अपेक्षा अच्छा रहेगा। सहकर्मी के साथ किसी जरूरी काम को लेकर चर्चा करेंगे। आज दूसरों की राय मानना आपके लिए बेहतर साबित होगा। जीवन साथी के साथ आपके रिश्ते मजबूत होंगे। कारोबार को बढ़ाने के लिए आज आपको कुछ खास लोगों से मदद मिलेगी। बड़े भाई बहन से कोई अच्छा सा गिफ्ट मिलने से आपका मन प्रसन्न होगा। कार्यस्थल पर उच्च अधिकारी आपके काम की तारीफ करेंगे। आज आपको अचानक धन लाभ के मौके मिलेंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है गोल्डन और लकी नंबर है सिक्स। वृश्चिक राशि वालों, आज आपका दिन शानदार रहेगा। बच्चों के साथ घर पर समय बिताएँगे जिससे आपका मन प्रसन्न रहेगा। परिवार में खुशी का माहौल बना रहेगा। ऑफिस में सहयोगी आपके काम से काफी प्रभावित होंगे। कुछ लोग आपसे काम सीखने की चाह रखेंगे। आज आपको अपने सभी काम में सफलता मिलेगी। आज आपके अंदर भरपूर एनर्जी रहेगी। घर में आपको सबका साथ मिलेगा। संतान पक्ष की किसी सफलता से आप बहुत खुश रहेंगे। आपकी सभी समस्याओं का निवारण होगा। कुल मिलाकर आज आपका दिन अच्छा रहने वाला है। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रीन और लकी नंबर है पांच। धनु राशि वालों, आज आपका दिन ठीक ठाक रहेगा। इस राशि के नौकरी करने वालों के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है। आज ऑफिस में काम ज्यादा होने की वजह से घर देर से पहुंचेंगे। आज आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। किसी दोस्त की समस्या सुलझाने में आप खुद भी उलझ सकते हैं। आज आप अपनी दिनचर्या में बदलाव करेंगे। परिवार में आर्थिक रूप से आपकी कुछ जिम्मेदारियां बढ़ेंगी। आज आपकी सभी समस्याएं सुलझ जाएंगी और आपका दिन बेहतर रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है येलो और लकी नंबर है पांच। मकर राशि वालों, आज आपका दिन सामान्य रहेगा। परिवार के सभी सदस्य आपसे खुश रहेंगे। आज आपको अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखने की जरूरत है। ऑफिस में कोई सहकर्मी आज आपसे कुछ सीखने की कोशिश करेगा। किसी काम को लेकर आज आप कुछ नया प्लान बनाएँगे। इससे आपका काम आसानी से पूरा हो जाएगा। जीवन साथी के साथ बात करने से गलतफहमी दूर होगी। इसके अलावा आज दूसरों की बातों में दखल देने से आपको बचना चाहिए। आज आपको किस्मत का सहयोग मिलेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है मैजेंटा और लकी नंबर है तीन। कुंभ राशि वालों, आज आपका दिन फायदेमंद रहेगा। धन लाभ के नए रास्ते खुले नजर आएँगे। ऑफिस में आज कोई ऐसा काम आपको मिलेगा जिसके लिए आप बहुत दिनों से उत्सुक थे। इस राशि के विवाहितों के लिए आज का दिन यादगार रहने वाला है। नौकरी कर रहे लोगों को उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। किसी काम के सिलसिले में आज आपको यात्रा करनी पड़ेगी। दोस्तों के साथ आज आपकी दोस्ती और मजबूत होगी। राजनीति से जुड़े लोगों का समाज में पहचान बढ़ेगी। आज के लिए आपका लकी कलर है पर्पल और लकी नंबर है एक।
मीन राशि वालों, आज आर्थिक रूप से आपकी प्रगति होना तय है। कारोबार में धन लाभ के नए अवसर प्राप्त होंगे। रुके हुए काम पूरे होने पर आपको खुशी का अनुभव होगा। सामाजिक कार्यों में आप बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे। घर पर अचानक कुछ रिश्तेदार आएंगे जिनकी खातिरदारी में आज आप व्यस्त रहेंगे। आज आपके दाम्पत्य रिश्ते में नई नई खुशियां आएंगी। सरकारी क्षेत्र में अगर आप अपना करियर बनाने के लिए कदम बढ़ाएंगे तो आपको सफलता अवश्य मिलेगी। आज के लिए आपका लकी कलर है रेड और लकी नंबर है आठ। और अब बात उनकी जिनका जन्मदिन है। जिनका जन्मदिन है वो आज माता को प्रणाम करें और जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है वो आज मिट्टी का बर्तन घर लाएं तो साल भर सुख और सौभाग्य बढ़ता ही रहेगा। और आइए अब चलते हैं अंकों की रहस्यमयी दुनिया में। मूलांक एक वालों, आज किसी पर तुरंत भरोसा करने से बचें। साथ ही किसी बात से कोई बा, किसी से बात करते समय अपनी भाषा को मधुर रखें। मूलांक दो, आज आपकी माता के स्वास्थ्य में सुधार होगा जिससे आप रिलैक्स महसूस करेंगे। मूलांक तीन, आज बिजनेस में किसी दोस्त का सहयोग मिलेगा जिससे कोई नया बिजनेस शुरू करेंगे। मूलांक चार, आज बहुत दिनों से रुका हुआ कार्य पूरा होगा जिससे आपको खुशी मिलेगी। मूलांक पांच, आज का दिन आपके लिए बहुत ही उत्तम रहेगा। सामाजिक लोगों से आपकी पहचान होगी। मूलांक छह, लंबे समय से जो चिंता चल रही थी उसका आज हल निकलने की उम्मीद है। मूलांक सात, आज का दिन कुछ रोचक साहित्य व ज्ञानवर्धक पुस्तकें पढ़ने में व्यतीत होगा। मूलांक आठ, सूझबूझ से लिए गए निर्णय आर्थिक रूप से आपको मजबूत और सक्षम करेंगे। मूलांक नौ, आज घर वालों के साथ ज्यादा वक्त बिताने का अवसर मिलेगा। घर का माहौल खुशनुमा बना रहेगा। और अब चर्चा वास्तुशास्त्र की। वास्तुशास्त्र में आज हम बात करेंगे घर के मध्य भाग में सीढ़ियां बनवाने के बारे में। क्या मध्य भाग में सीढ़ियां बनवाना ठीक रहता है और नहीं तो क्यों? घर के मध्य भाग को ब्रह्मस्थान माना जाता है, ऐसा स्थान जहां देवताओं का वास होता है। इसलिए कई लोग घर के बिल्कुल बीचों बीच तुलसी का पौधा लगाते हैं और उसकी पूजा करते हैं। लेकिन वास्तु के अनुसार घर के मध्य भाग में सीढ़ियों का निर्माण नहीं करवाना चाहिए। अगर इस स्थान पर आप सीढ़ियों का निर्माण करते हैं तो आप अपने जीवन में दुख और विपत्तियों को बुलावा दे रहे हैं। इससे आपको स्वास्थ्य संबंधी परेशानी हो सकती है। साथ ही घर के मध्य भाग में सीढ़ियों के होने से आर्थिक संकट भी बढ़ता है। वास्तुशास्त्र में ये थी चर्चा घर के मध्य भाग में सीढ़ियों के बनवाने के बारे में। और अब आज के दिन की सबसे विशेष बात, आज फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष की द्वितीया तिथि और शुक्रवार का दिन है। द्वितीया तिथि आज रात दस बजकर उनतीस मिनट तक रहेगी, उसके बाद तृतीया तिथि लग जाएगी। आज शाम छह बजकर इकतीस मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा। सुकर्मा योग के दौरान किए गए कार्यों में किसी भी प्रकार की बाधा नहीं आती है।
अपितु कार्य शुभ फलदायक होते हैं। विशेष करके नई नौकरी ज्वाइन करने के लिए यह योग बड़ा ही शुभ होता है। साथ ही आज शाम चार बजकर बारह मिनट तक पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र रहेगा, उसके बाद उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र लग जाएगा। फिलहाल बात करेंगे पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र की। आकाशमंडल में स्थित 27 नक्षत्रों में से पूर्वा फाल्गुनी ग्यारहवां नक्षत्र है। इस नक्षत्र का प्रतीक चिन्ह चारपाई की आगे वाली दो टांगों को माना जाता है। इसके स्वामी शुक्राचार्य हैं, लिहाजा आज शुक्र संबंधी समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए किए गए उपाय कारगर सिद्ध होंगे। साथ ही ढाक, जिसे पलाश भी कहते हैं, उसके साथ पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र का संबंध बताया गया है। ये भी बता दूं कि पलाश के फूलों का इस्तेमाल रंग बनाने के लिए किया जाता है और जिस किसी भी नक्षत्र में किसी व्यक्ति का जन्म हुआ हो, उस नक्षत्र में पड़ने वाले उससे संबंधित पेड़ पौधों या जड़ी बूटियों का इस्तेमाल उस व्यक्ति को नहीं करना चाहिए। देखो, हर नक्षत्र का अपना एक पेड़ पौधा होता है, लिहाजा जिन लोगों का जन्म पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र हुआ में हुआ हो, उन लोगों को आज ढाक या पलाश के वृक्ष को किसी प्रकार की हानि नहीं पहुंचानी चाहिए। साथ ही उसकी लकड़ियों, फूलों या उससे बनी किसी अन्य चीज को यूज में नहीं लेना चाहिए। इसके बजाय पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र में जन्मे लोगों को आज ढाक या पलाश के पेड़ को नमस्कार करना चाहिए और उसकी पूजा करनी चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपकी सुख सुविधाओं में बढ़ोतरी होगी। तो ये थी चर्चा सुकर्मा योग और पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र के बारे में। और अब बात करते हैं आज सुकर्मा योग और पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र के संयोग में अलग-अलग शुभ फलों की प्राप्ति के लिए क्या उपाय करने चाहिए। अगर आपके परिवार के सदस्यों के बीच आपसी मतभेद होते रहते हैं, जिससे घर का माहौल भी अशांत रहता है, तो आज के दिन पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र में एक मिट्टी का दिया लीजिए और उसमें कपूर की चार टिक्कियां रखकर जलाइए। अब उस दिए से पूरे घर में धूप दिखाइए और बाद में उसे अपने घर के मंदिर में रख दीजिए, बुझाइए नहीं। आज के दिन ये उपाय करने से आपके परिवार के सदस्यों के बीच आपसी मतभेद समाप्त होंगे और आपके घर में शांति का माहौल बनने लगेगा। अगर आपके जीवन साथी का ध्यान अब आपके ऊपर ज़्यादा नहीं रहता और रिश्तों में प्यार पहले की अपेक्षा कम हो गया है, तो आज पूरा फाल्गुनी नक्षत्र के दौरान शुक्राचार्य के इस मंत्र का ग्यारह बार जप करें। मंत्र है ओम द्रांग द्रींग द्रौं सह शुक्राय नमः। आज के दिन ऐसा करने से आपके जीवन साथी का ध्यान आपकी तरफ आकर्षित होगा और रिश्तों में पहले जैसा प्यार कायम होगा। अगर आप राजनीतिक या सामाजिक क्षेत्र में अपनी पैठ जमाना चाहते हैं तो आज पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र में एक खाली मटका लें, लेकिन ध्यान रहे कि मटके पर ढक्कन लगा होना चाहिए। अब ढक्कन गिर ना जाए, इसके लिए किसी कपड़े या धागे की सहायता से उस ढक्कन को मटके से अच्छे से बांध दें और मन ही मन अपने इष्ट देव का ध्यान करते हुए उस मटके को बहते जल में प्रवाहित कर दें।
आज के दिन ऐसा करने से आप राजनीतिक या सामाजिक क्षेत्र में अपनी पैठ जमाने में कामयाब होंगे। अगर आप अपने जीवन में खुशियों का संचार बढ़ाना चाहते हैं जिससे पारिवारिक रिश्तों में भी प्यार बना रहे, तो इसके लिए आज केतु के मूल मंत्र का 21 बार जाप करें। मंत्र इस प्रकार है, ओम श्रांग श्रीं श्रौं सह केतवे नमः। आज के दिन ऐसा करने से आपके जीवन में खुशियों का संचार बढ़ेगा और आपके पारिवारिक रिश्तों में प्यार बना रहेगा। अपने जीवन में हर काम की बेहतरी के लिए और शुभ फल सुनिश्चित करने के लिए आज आपको ढाक या पलाश के वृक्ष की उपासना करनी चाहिए। अगर आसपास कहीं वृक्ष उपलब्ध हो तो उसकी जड़ में जल भी डालना चाहिए। साथ ही इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि आज आप ढाक या पलाश के वृक्ष को किसी प्रकार की क्षति न पहुंचाएं और उससे संबंधित चीजों का उपयोग करने से बचें। लेकिन अगर आपको आसपास कहीं ढाक या पलाश का वृक्ष न मिले तो आप वृक्ष की फोटो डाउनलोड करके उसको अपने पास संजो कर रखें और प्रणाम करें। आज के दिन ऐसा करने से आपके कार्यों में बेहतरी सुनिश्चित होगी और आपके कार्य सुचारू रूप से पूरे होते रहेंगे। अगर आपके घर में पैसों का आवागमन कुछ समय से कम हो गया है तो अपने घर परिवार में पैसों का आवागमन फिर से बढ़ाने के लिए आज माता महालक्ष्मी की उपासना करें और उनके मंत्र का जाप करें। माता महालक्ष्मी का मंत्र आप जानते हैं, ओम श्रीं ह्रीं श्रीं कमले कमलालये प्रसीद प्रसीद श्रीं ह्रीं श्रीं महालक्ष्म्यै नमः। आज इस मंत्र का जाप करने से माता की कृपा से आपके घर में फिर से पैसों का आवागमन होने लगेगा। लेकिन अगर आपको ये मंत्र बोलने में दिक्कत आए तो आप केवल श्रीं ह्रीं श्रीं मंत्र का जाप भी कर सकते हैं, क्योंकि लक्ष्मी का एकाक्षरी मंत्र तो श्रीं ही है। माता का एक मंत्र एक अक्षर का है, श्रीं। इसके अलावा एक बात और बता दूं कि माता महालक्ष्मी के मंत्र के जप के लिए स्फटिक की माला को सर्वोत्तम कहा गया है और कमलगट्टे की माला को भी अच्छा बताया गया है, लेकिन ये दोनों न होने पर आप रुद्राक्ष की माला पर भी जप कर सकते हैं। आज के दिन ऐसा करने से आपकी इनकम में बढ़ोतरी होगी। अगर आपके व्यापार में मंदी चल रही है और आप अपने काम को आगे नहीं बढ़ा पा रहे हैं तो आज के दिन एक मिट्टी का बर्तन लीजिए और उसमें शहद भरकर उस पर ढक्कन लगाकर घर के उत्तर पश्चिम कोने में रख दें और आज पूरा दिन रख दें। अगले दिन उस शहद से भरे मिट्टी के बर्तन को मन ही मन अपने व्यापार की बढ़ोतरी के लिए प्रार्थना करते हुए किसी एकांत स्थान पर छोड़ दें। आज के दिन ऐसा करने से आपके व्यापार में चल रही मंदी दूर होगी और आपके काम धीरे धीरे करके बनने लगेंगे। अपने धन धान्य और भौतिक सुखों की बढ़ोतरी के लिए आज एक पलाश का फूल और साथ ही एक एकाक्षी नारियल लें। अगर आपको पलाश का ताजा फूल न मिले तो आप पंसारी के यहाँ से सूखा हुआ पलाश का फूल भी ला सकते हैं, वो आपको आसानी से मिल जाएगा। अब उस पलाश के फूल और एकाक्षी नारियल को एक सफेद रंग के कपड़े में बांधकर अपनी तिजोरी में या आप अपने घर में जिस स्थान पर धन रखते हैं वहां रख दें।
आज के दिन ऐसा करने से आपको धन धन धान्य और सुख साधनों की प्राप्ति होगी। जीवन के हर क्षेत्र में तरक्की पाना चाहते हैं तो आज किसी कुम्हार या कृषक या जो या जो मिट्टी से जुड़ा कोई कार्य करता हो उसे एक सफेद रंग का कपड़ा गिफ्ट करें और अगर कपड़ा गिफ्ट करने में समर्थ ना हो तो दही से बनी कोई चीज उन्हें खिला दें। आज के दिन ऐसा करने से आपको जीवन के हर क्षेत्र में तरक्की ही तरक्की मिलेगी। अगर आपकी तबीयत कुछ दिनों से ठीक नहीं चल रही है तो अपनी तबीयत में सुधार के लिए या अपने अच्छे स्वास्थ्य के लिए आज ज्वार के आटे की रोटी बनाकर गाय को खिलाइए और पैर छूकर, गाय के पैर छूकर आशीर्वाद लीजिए। लेकिन अगर आप ज्वार के आटे की रोटी न बना पाए तो ज्वार का आटा या साबुत ज्वार के दाने किसी मंदिर में दान कर दें। आज के दिन ऐसा करने से आपकी तबीयत में धीरे धीरे करके सुधार आने लगेगा और आपको अच्छा महसूस होगा। अगर आप अपने दाम्पत्य जीवन को खुशहाल बनाए रखना चाहते हैं और उसमें प्यार की कोई गुंजाइश नहीं, प्यार को कम होने की कोई गुंजाइश नहीं रखना चाहते, तो आज कोई दो अच्छी सी खुशबू वाले इत्र की शीशी खरीदें और उसमें से एक शीशी को किसी मंदिर में दान कर दें और दूसरी शीशी को अपने जीवन साथी को गिफ्ट कर दें और कहिए लगाएं उसको। आज के दिन ऐसा करने से आपका दाम्पत्य जीवन खुशहाल रहेगा और आपके रिश्ते में प्यार ही प्यार होगा। अपने सुख सौभाग्य की वृद्धि के लिए आज गाय का शुद्ध देसी घी और एक कपूर की डिब्बी मंदिर में दान करें। साथ ही मंदिर जाकर उस कपूर की डिब्बी में से एक कपूर की टिकिया निकालकर अपने हाथों से जलाइए और भगवान की आरती करें। बाकी मंदिर में ही रखी रहने दें। आज के दिन ऐसा करने से आपके सुख सौभाग्य में निश्चित रूप से वृद्धि होगी। तो ये सारी चर्चा थी आज सुकर्मा योग और पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र के संयोग में किए जाने वाले विशेष उपायों की। उम्मीद है कि आप इन उपायों को अपनाकर लाभ अवश्य उठाएंगे। और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविष्य के बारे में। और ए बी सी डी ही क्यों, नाम का पहला अक्षर ही क्यों? क्योंकि आज के ज़माने में दोस्त और दुश्मन सबकी गतिविधियों पर आपकी नज़र होना जरूरी है। आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्मन बाजी न मार ले। किसका दिन आज कैसा है, नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा। तो जिनके नाम का पहला अक्षर है ए, आज उधार दिया हुआ पैसा वापस मिलेगा, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति और मजबूत होगी। बी, आज आपका मन काफी खुश रहेगा, सामाजिक कार्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी। सी, आज आपका दिन अच्छा रहेगा, आपकी कोशिशों से रुके हुए सभी काम पूरे हो जाएंगे। डी, आज बिजनेस से रिलेटेड काम अच्छा चलेगा, साथ ही कोई बड़ा फायदा होने के योग भी बने हुए हैं। ई, आज आप जो भी काम शुरू करना चाहते हैं उसमें आपको सफलता जरूर हासिल होगी। एफ, आज का दिन आपके दिन आपके लिए बेहतर रहने वाला है।
आप अपने परिवार के साथ कहीं पर घूमने जाएंगे। जी, आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा। विज्ञापन के क्षेत्र से जुड़े लोगों को आज कोई बड़ा ऑफर मिलेगा। एच, आज का दिन आपके लिए खुशनुमा रहेगा। घर में नए मेहमान के आने से खुशी का माहौल बना रहेगा। आई, आज का दिन बच्चों के लिए बेहतर रहने वाला है। कोई मनपसंद खिलौना मिलने से खुश होंगे। जे, आज का दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। आपकी पॉकेट मनी डबल होगी। के, आज आप अपने किसी खास दोस्त के घर उनसे मिलने जाएंगे। एल, जो लोग सरकारी नौकरी में हैं उनका ट्रांसफर किसी अच्छी जगह पर होगा। एम, आज आपका दिन अच्छा रहने वाला है। लंबे समय से चली आ रही समस्याओं से छुटकारा मिलेगा। एन, आज का दिन बेहतरीन रहेगा। स्वास्थ्य की दृष्टि से आज का दिन बढ़िया रहेगा। ओ, मार्केटिंग से जुड़े लोगों को आज शाम तक कोई अच्छा क्लाइंट जुड़ेगा। पी, आज आपकी किस्मत आपके साथ रहेगी। आज आप सभी काम आपके मन मुताबिक पूरे हो जाएंगे। क्यू, आज आपके नए व्यापार से अधिक धन लाभ होने वाला है। बहुत दिनों से जो रुका हुआ काम था आज पूरा हो जाएगा। आर, आज ऑफिस में अच्छी कार्य, कार्य, अच्छे कार्य के प्रदर्शन के लिए आपको पदोन्नति का अवसर प्राप्त होगा। एस, माता पिता के साथ मंदिर में दर्शन करने जाएंगे, सभी लोग प्रसन्न होंगे। टी, अगर आप नया वाहन खरीदने की सोच रहे हैं तो आज का दिन शुभ रहेगा। यू, आज कारोबारियों को उम्मीद से अधिक धन लाभ मिलने वाला है। वी, आज आपकी मेहनत रंग लाने वाली है, आपको कोई बड़ी सफलता मिलेगी। डब्ल्यू, ऑफिस में आपको अपनी राय रखने का पूरा मौका मिलेगा, लेकिन राय सोच समझकर ही देना अच्छा रहेगा। एक्स, आज आपकी खुशी दोगुनी हो जाएगी, आपका आर्थिक पक्ष भी मजबूत रहेगा। वाई, आज का दिन आपके लिए बेहतरीन रहने वाला है, कोर्ट कचहरी के मामले में सफलता हासिल होगी। जेड, अगर आप अपने दोस्तों के साथ कहीं घूमने का प्लान बना रहे हैं तो आज का दिन अच्छा रहेगा। और अब बात आज के तीर्थ की। आज हम आपको कराने जा रहे हैं गुरुग्राम के शीतला माता मंदिर के दर्शन। गुरुग्राम में स्थित माता शीतला का प्रसिद्ध मंदिर धार्मिक स्थलों में से प्रसिद्ध धार्मिक स्थलों में से एक है। विश्व भर में प्रसिद्ध माता शीतला का ये 500 साल प्राचीन मंदिर भक्तों की आस्था का बड़ा केंद्र है। इस मंदिर के बारे में लोगों की मान्यता है कि इसका संबंध महाभारत काल से है। कहा जाता है कि यहीं पर आचार्य द्रोणाचार्य कौरवों और पांडवों को अस्त्र और शस्त्र का प्रशिक्षण देते थे। महर्षि शरद्वान की पुत्री और कृपाचार्य की बहन कृपी के साथ गुरु द्रोणाचार्य का विवाह हुआ था। देश के अनेकों राज्यों से आए श्रद्धालु माता शीतला के समक्ष अपनी मन्नतें रखते हैं। तो आप घर बैठे कीजिए इस प्राचीन मंदिर के दर्शन। और अब बात सामुद्रिक शास्त्र की। सामुद्रिक शास्त्र में आज हम बात करेंगे उन लोगों के बारे में जिनके चेहरे की आकृति अंडाकार लेकिन चौड़ाई में अधिक और लंबाई में कम होती है। वो लोग शारीरिक रूप से काफी भारी होते हैं। इसके अलावा इन लोगों का मानसिक विकास उतने अच्छे से नहीं हो पाता या फिर ये लोग उसका ठीक से इस्तेमाल नहीं कर पाते।
यानी कुल मिला के इनकी बौद्धिक क्षमता बहुत अच्छी नहीं होती है। अगर इनके स्वास्थ्य की बात करें तो इनका स्वास्थ्य भी बहुत ज़्यादा ठीक नहीं रहता है। इनका मेटाबॉलिज्म गड़बड़ाया रहता है और इन्हें एलर्जी या किडनी संबंधी कुछ कुछ परेशानियां भी हो सकती हैं। सामुद्रिक शास्त्र, इनसे सतर्क रहना चाहिए। सामुद्रिक शास्त्र में उन लोगों के बारे में जिनके चेहरे की आकृति अंडाकार यानी चौड़ाई में अधिक और लंबाई में कम होती है। और अब बात अवॉइड ऑफ द डे की, यानी आज आपको क्या नहीं खाना है। आज 18 फरवरी को फाल्गुन कृष्ण पक्ष की द्वितीय तिथि है। द्वितीय तिथि में छोटे बैगन का सेवन निषिद्ध है। द्वितीय तिथि आज रात दस बजकर उनतीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद तृतीया तिथि लग जाएगी जो कल रात नौ बजकर छप्पन मिनट तक रहेगी। तृतीया तिथि में परवल की सब्जी या उससे बनी कोई किसी अन्य चीज को खाना निषिद्ध है। ये शत्रुओं की वृद्धि कराने वाली होती है। अतः आज रात दस उनतीस तक छोटे बैगन नहीं खाने हैं और उसके बाद कल रात नौ छप्पन तक परवल की सब्जी अवॉइड करनी है। इस तरह तिथि का समय जानकर आप अपने खाने का शेड्यूल बना सकते हैं। बाकी आप कुछ भी खाइए, पीजिए, मौज कीजिए। और चलते चलते मैं आपको बता दूं कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है दक्षिण पूर्व और दक्षिण। और अब सावधान कोरोना। ओम नमो नृसिंहाय हिरण्य कश्यप वक्षस्थल विदारणाय त्रिभुवन व्यापकाय कृमि विष विषाणु कुलोन्मूलनाय स्तंभोद्भवाय समस्त दोषान हर हर विसर विसर पच पच हन हन कंपय कंपय मथ मथ रिंग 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 फट फट ठा ठा एहि एहि रुद्र आज्ञापयति स्व। और अब वक्त है आज के टिप ऑफ द डे का। आज किसी कन्या को रामायण भेंट करें, सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी। और अपना राशिफल जानने के लिए लॉग ऑन करें W W W dot India T V dot in और मुझसे व्यक्तिगत संपर्क करने के लिए फ़ोन करें zero one two four four seven two one zero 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 और double nine seven one triple zero two two six. Bhavishyavani में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।